आपको सबको बता के खेल है।
नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। वो तमाम बड़ी खबरें जो आपके जीवन से जुड़ी है, जो आपके लिए सरोकार की खबरें है, वो मैं लेकर आता हूँ। आप सोचिए, कल्पना कीजिए, एक ब्राह्मण जो है वो पिटीशन दायर करता है कि ओबीसी को आरक्षण पर रोक लगा दी जाए। दो ब्राह्मण जज कहता है कि बिल्कुल ठीक। और मामला है मध्य प्रदेश का, जहाँ ओबीसी का मुख्यमंत्री है, लेकिन सरकार किसकी है तो बीजेपी की। मतलब बीजेपी हो या कांग्रेस हो, मिलना आपको बाबा जी का ठेंगा है। समझ रहे हैं कि नहीं आप? ब्राह्मण लोग आरएसएस कैंपेन चला रहा है कि गुरुकुल चाहिए। गुरुकुल मतलब होता है संस्कृत। क्या इस देश के ब्राह्मण अपने बच्चों को गुरुकुल में पढ़ाएँगे? मैं भी चाहता हूँ गुरुकुल हो, लेकिन मैं SC ST OBC minority के लोगों से अपील करता हूँ कि अपने बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में भेजें। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल ओबीसी के सीएम है, वहाँ 50 अंग्रेजी स्कूल बन चुके हैं सरकारी। 200 से 500 बनाने का लक्ष्य अगर ऐसा हो गया तो भूपेश बघेल साहब शानदार नेता है। वाई एस जगन रेड्डी आंध्र प्रदेश के सीएम है, उन्होंने कहा कि सब स्कूलों में अंग्रेजी में पढ़ाई होगी, शानदार फैसला है। एम के स्टालिन बहुजन, उन्होंने कहा है, पहले तो कहा कि सब जाति के लोग पुजारी होंगे, किसी की बपौती नहीं है, पुजारियों को तमिल में मंत्र पढ़ना होगा। अब उन्होंने कहा कि बिना नीट जो मेडिकल के एग्जाम्स है उसमें जब तक आरक्षण ओबीसी का इंप्लीमेंट नहीं होता है तब तक परीक्षाएँ नहीं होंगी। तो बहुजनों के लिए ये बड़ी खबरें हैं। बीच-बीच में जो भी सारी चीज़ें होंगी वो लेके आऊँगा, लेकिन ये चार बड़ी खबरें हैं जो आपकी रोजी रोटी आपसे जुड़ी हुई है। मैं इसलिए बार-बार कहता हूँ कि SOCIAL MEDIA ही आपका मीडिया है, SOCIAL MEDIA ही BAHUJAN MEDIA है और SOCIAL MEDIA ही सच्चा मीडिया है। आपको यही देखना चाहिए। वो तमाम सवाल हैं जो कोई मीडिया आपको नहीं बताएगा, कोई अखबार खबर नहीं बताएगा, क्योंकि अखबारें अब छप के बिकती नहीं है, बिक के छपती हैं। तो शुरुआत वो तमाम खबरों का करते हैं एक साथ। और मिल्खा सिंह के बारे में बताऊंगा कि जो आज, अ, आ, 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 सोचिए आप, इस देश के गौरव, भले वो पाकिस्तान में जन्मे पार्टीशन के समय आए, काश बीजेपी का बस चले तो उनको पाकिस्तानी कह दे। आप सोचिए इस देश के गौरव मिल्खा सिंह को के, के शहादत पर उनके, उनका जब परिनिर्वाण हुआ है, उसके बाद एक बड़ी खबर बता रहा हूं कि आपको क्या बताऊं, मतलब शर्म आती है मुझे, रेलवे के स्टेडियम बेचे जा रहे हैं। अब कोई दूसरा मिल्खा सिंह पैदा नहीं होगा। इस देश में क्रिकेट चलेगा, जिसको मैं ब्राह्मण cricket control board of India कहता हूँ। इस देश के इंडस्ट्री है जिसको मैं ब्राह्मण, अ, बोर्ड कहता हूँ। इस देश की जुडिशियरी है जो ब्राह्मणालय, जिसको मैं ब्राह्मणालय कहता हूँ। हर जगह उनका कब्जा है और सोचिए कि किस तरह के हालात हैं।
तो कुछ दो तीन और बड़ी खबरें होंगी जो मैं आपको लगातार बताऊँगा, और मैं इसलिए कहता हूँ कि SOCIAL MEDIA ही BAHUJAN MEDIA है। मैं आरएसएस के इस हैशटैग का समर्थन करता हूँ। भारत सरकार से मांग करता हूँ कि ब्राह्मण के लिए अनिवार्य कर दिया जाए कि वे अपने बच्चों को सिर्फ गुरुकुल में पढ़ाए, ब्राह्मण राष्ट्र का रास्ता दिखाए। सोचिए, दो बड़ी खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा था। और इसीलिए मैं बार बार कहता हूं, केरल के मूल पत्रकार सिद्दीकी कप्पन की मां बेटे की यूपी के मथुरा जेल में रिहाई की आस देखते देखते आज गुजर गई। नताशा नरवाल के पिता मर गए, अब कप्पन के पिता मर गए। दरअसल ये, ये कोशिश है कि जेल में डाल के आपको डराया जाए। मैं आरएसएस के इस हैशटैग का समर्थन करता हूं कि भारत सरकार से मांग करता हूं कि ब्राह्मणों के लिए अनिवार्य कर दिया जाए कि वो अपने बच्चों को गुरुकुल में सिर्फ संस्कृत पढ़ाए, अंग्रेजी न पढ़ाए। और सोचिए जुडिशियरी की क्या हालत है। मैं नहीं कह रहा हूं, ममता बनर्जी ने कहा है कि जो जज, जो केस उनका गया है, वो जज जो है वो बीजेपी का कार्यकर्ता रहा है, हाई कोर्ट में कोलेजियम सिस्टम से जज बनता है, मैं उस जज की बात नहीं मानूँगी। अब, अब कोई सोचिए, कोई S C S T OBC minority Lalu Yadav कह देते अरुण मिश्रा पर तो बवाल कर जाता। मैं फिर कह रहा हूं, Supreme Court और हाई कोर्ट का जो पूरा जुडिशियरी सिस्टम है उसमें जातिवाद घोर घोर कर भरा है। अंकल सैम, चाचा भतीजा, नाना फूफा ताऊ है। मैं नहीं कह रहा हूं, ममता बनर्जी डालिए जेल में इसको। जस्टिस कर्नल ने चिट्ठी लिख दी थी Supreme Court को, उनको जेल में डाल दिया गया, जो कि कोलकाता हाई कोर्ट के जज थे। मैं फिर कह रहा हूं, जब तक मनुवाद ब्राह्मणवाद के खिलाफ इस देश का 90% आबादी S C S T OBC minority आवाज नहीं उठाएगा, तुम्हारी हालत नहीं बदलेगी। तुम लाचार, बेबस, गरीब, जहालत में रहोगे। तुम खीरा चोरी करने के झूठे आरोप में भी जेल खटोगे। वो हीरा चोरी करके कोई विदेश चला जाएगा, कोई आराम से ही ऐश करेगा, आपका कुछ नहीं हो सकता है। शंभू को कल जेल में डाल दिया जाएगा, जब तीन बार के मुख्यमंत्री लालू यादव को जेल में डाल दिया, जब अखिलेश, मुलायम, MAYAWATI, शिबू सोरेन को जेल में डाल दिया गया, जब जगदेव बाबू की हत्या कर दी गई, कब जगोगे आप लोग? अब तो ममता बनर्जी कह रहे कि कास्टिस्ट जातिवादी जज है, ये जज भाजपा सदस्य है, इन्हें परमानेंट करने में भी मैंने आपत्ति की थी, मेरा किसी केस को इन्हें न दिया जाए। और बांग्लादेश की आजादी की लड़ाई के संघर्ष में MODI किस जेल में थे, पीएमओ ने जानकारी देने से इनकार कर दिया है। और सोचिए कि गिरिराज सिंह हैं, ये केंद्रीय मंत्री अपना ट्वीट डिलीट कर कह रहे हैं दो साल से MODI जी ने corona को काबू कर लिया है, corona का नया वेरिएंट आ रहा है, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, सावधान रहिए। मैं तमाम बहुजनों से कह रहा हूँ, बढ़िया खाना खाइए, शराब का सेवन बंद कर दीजिए, सिगरेट का सेवन बंद कर दीजिए, रोज एक्सरसाइज कीजिए, यही बचाएगा। और कोविड में हुई मौत के लिए सबसे ज़्यादा कौन जिम्मेदार है? एबीपी का सर्वे है, निन्यानवे परसेंट लोगों ने कहा कि प्रधानमंत्री जिम्मेदार है, इसको हटा लिया गया।
और पश्चिम बंगाल में भाजपाइयों की जो है सुटाई शुरू है। आज योगी जी यूपी में है, सबको जेल में बंद कर रहे हैं। सोचिए कल दूसरी सरकार आएगी और बीजेपी समर्थकों को यही हाल हुआ तो क्या होगा। पश्चिम बंगाल 300 भाजपाइयों ने छोड़ी पार्टी, गंगा जल से शुद्ध करके तृणमूल कांग्रेस में कराए गए शामिल। लोनी केस, मुस्लिम बुजुर्ग का वीडियो वायरल करने वाले उमेद पहलवान गिरफ्तार। गाजियाबाद में जो मारपीट कर रहे थे उनको जमानत मिल गई है और जो इसने वीडियो वायरल किया उसको गिरफ्तार कर दिया गया। एमपी के आईएएस लोकेश कुमार जांगीर ने oxygen कॉन्सेंट्रेटर की खरीद में हुई भ्रष्टाचार का जब खुलासा किया तब से सरकार उन्हें प्रताड़ित कर रही है। सोचिए ओबीसी के कलेक्टर का जब ये हाल है तो हमारा आपका क्या हुआ। इसलिए कह रहा हूँ कि एक साथ आइए, एक दूसरे का हाथ थामिए और सड़क पर खड़ा होना सीखिए। आपका कलेक्टर क्या हालत है। और ये वो वीडियो है नताशा नरवाल और एक बहुजन बेटी का, कलिता का, जिसको देख के AMIT SHAH की नींद उड़ जाती है। सोचिए किस तरह से पुलिसिया राज कायम किया जा रहा है। किसी को भी जेल में डाल दो, किसी को भी जेल में डाल दो। आप जेल कोर्ट में से जाएं, हाई कोर्ट Supreme Court की वही स्थिति है। जातिवाद जब मैं नहीं कह रहा, ममता बनर्जी कह रही, क्या कर लेंगे आप उसको? डालिए ममता बनर्जी को जेल में। ये स्थिति है आप। और सबसे भयानक खबर है चंदे की चटनी। ये वो खबर है, खैर मेरा तो बहुत मन, म, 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 इससे नहीं लेना देना है जो लोग चंदा देते होंगे, लेकिन चूंकि केंद्र सरकार ने ट्रस्ट बनाया था, ये देश का पैसा है, आपने पांच हजार करोड़ चंदा दिया था ना, राम मंदिर के नाम पर करोड़ों रुपए के चंदा को डकारने वाले धंधे पर रोज नया खुलासा हो रहा है। अयोध्या के बीजेपी मेयर के भतीजे के भी बहती सरयू में स्नान की खबर है। चाचा जी की टिप पर कुल 20 लाख में खरीदी जमीन, भांजे जी ने राम मंदिर ट्रस्ट को ढाई करोड़ में टिका दी। 20 लाख में खरीदा, सोचिए AMIT SHAH के बेटा पचास हजार से अस्सी करोड़ बना लिया था, डोभाल साहब का लड़का। अब भाई साहब ये बंदे ने 20 लाख की जमीन ढाई करोड़, मतलब 20 लाख लगा, पता है आपको बैंक में रखेंगे तो तीन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, एफडी करेंगे तो भी चार परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। भाई साहब 20 लाख की जमीन सीधे ढाई करोड़, मतलब गजब है भाई साहब। वो तो राहुल गांधी ने कहा था आलू डालो सोना निकलेगा, उससे भी बड़ा है, 20 डालो ढाई करोड़ निकलेगा। भैया कोई लगा दे National Dastak का भी 20 लाख रुपया लगा दे, वहाँ चंदा दे ले, हम लोग मांग लेंगे देश से, ढाई करोड़ कर दे, हमारा बड़ा अच्छा चैनल चल जाएगा। क्योंकि चाचा चंपत राय जी के चहेते हैं इसलिए सूचना समय पर मिली। और कहते हैं कि चंपत राय के कोई बाले बच्चा नहीं है। भाई साहब एक दर्जन नहीं दस लोग हैं उनके घर में चाचा भतीजा। 20 लाख देकर एक जमीन भतीजे ने रजिस्ट्री करवा ली। चाचा जमीन की फील्डिंग चंपत राय से कर ही चुके थे, सो मई में ट्रस्ट ने ढाई करोड़ भतीजे की भक्ति में समर्पित कर दिए। इसी इन्हीं आयुष्मान ने मार्च में 27 लाख सर्किल रेट वाली एक और जमीन ट्रस्ट को एक करोड़ रुपए में पहले ही टिकाई थी।
गौरतलब है कि यही मेयर साहब दो करोड़ साढ़े अठारह करोड़ वाले सौदे में भी गवाह हैं। एक दूसरी खबर के अनुसार देश के संतानवे परसेंट लोगों की आय में वर्ष 2020-21 में एक तिहाई की कमी आई है। गरीब करीब एक करोड़ लोगों को corona या खुद से परिजन को बचाने में सफल असफल रहने में जेवर, प्लांट, जमीन, फ्लैट सब गिरवी करने पड़ रहे हैं। इधर इन पानी में पुरिया तली जा रही है। जय श्री राम। एक्सक्लूसिव खबर न्यूज लॉन्ड्री के पोर्ट पर। ये है वो फोटो वाला, ये भतीजा, ये मामा। भाई साहब इसकी फोटो लगाइए इनकी। देश के सबसे ज्यादा कमाने वाले लोग हैं। जो सबसे ज्यादा भारत माता की जय करता है वो सबसे ज्यादा जमीन भारत माँ का व्यापार करता है। और एक अशोक पांडे हैं, आजकल पहले लेफ्टिस्ट थे, आजकल यूट्यूब चैनल खोले हैं। ये कहते हैं सरस्वती माता का ज्ञान। दिलीप मंडल ने जवाब दिया है, सरस्वती माता है, ब्रह्मा पिता है, ब्रह्मा के मुंह से ब्राह्मण का जन्म हुआ है, वह श्रेष्ठ है, यानी पूरा ऋग्वेदीय मिथ पर आधारित है। तो थोड़ा सावधान रहिए, जो बीजेपी के खिलाफ बोले वो बहुजन नहीं हो सकता है। आपको अपने चैनल के बारे में सोचना पड़ेगा। और ये वीडियो देखिए, इसको मोन्टाज में भी मैं चाहूँगा कि लगाएं। ये यूपी पुलिस है, बागपत में चुनाव जिताने बीजेपी के मेयर मतलब बनाने के लिए, पंचायत बनाने के लिए ये एक आदमी को अपहरण करके ले जा रहे हैं। ये बागपत में सपा के जिला पंचायत सदस्य का अपहरण करते हुए पुलिस। भाजपा पंचायत चुनावों में हार से बुरी तरह बौखलाई हुई है। संख्या बल न होते भी अपना जिला पंचायत अध्यक्ष बनाने के लिए व्याकुल भाजपा नेतृत्व सदस्यों को डरा धमकाकर अपने पक्ष में मतदान के लिए मजबूर कर रही है। इन पर कीजिए एफ I R Yogi ji, अगर ये झूठ खबर फैला रहे हैं तो। कोविड का नया वेरिएंट लैम्बडा, इसका नाम है लैम्बडा। ये रामदेव, रामदेव कोई नाम क्यों नहीं देते हैं आयुर्वेद वाला नाम। अपने देश में तबाही मचाने वाले डेल्टा वेरिएंट से भी ज़्यादा खतरनाक है, उनतीस देशों में आ चुका है, सावधान रहने की जरूरत है। और मास्क न पहनने पर विधायक का पाँच सौ रुपये का चालान काटने वाले मसूरी के इस कर्तव्य परायण सब इंस्पेक्टर को, ये है रामराज। जो नियम कानून फॉलो करेगा उसका ट्रांसफर। वो यादव जी डीएम थे त्रिपुरा में, बीजेपी शासित राज्यों में बीजेपी के नेता गुंडा से बड़ा कोई नहीं है। अब आ रहा हूं असली खबर पर, जो मैंने आपको टीच किया था। 27% ओबीसी को आरक्षण मिला हुआ है, उसको लागू करना है, लेकिन कई राज्य हैं जो लागू नहीं कर रहे, उसमें एक राज्य मध्य प्रदेश भी है। जहां जहां राम राज्य है वहां यही हाल है। Dubey file a petition against 27% OBC quota and Justice Jha and Justice Dwivedi passes order staying quota ordinance. Why the Brahmin hate the OBC. सोचिए, कमलनाथ ने कहा था कि हम 27% आरक्षण देंगे, एक ओबीसी का एक शर्मा जी चला गया, दूसरे दो जज शर्मा जी ने सुन लिया और कैंसिल कर दिया। ये सारे शर्मा जी लोग ओबीसी से नफरत करते हैं। आप रहिए ब्राह्मणवाद मनुवाद में पूजा करते हुए। दक्षिण भारत का बड़ा नेता M K Stalin medical entrance AIQ में ओबीसी आरक्षण लागू कराने के लिए केंद्र से भिड़ा हुआ, इस वजह से इस बार नीट का परीक्षा रद्द हो सकता है। और उड़ीसा के ढेंकनाल में आपको लगता होगा कि नवीन पटनायक दूध के धुले हैं, जातिवाद हर जगह है, इसे लड़ना पड़ेगा। ओडिशा के ढेंकनाल में मन विचलित कर देने वाली वारदात सामने, जातिवाद तत्वों ने एससी परिवार पर बम बुलेट से हमला किया है। चंद्रशेखर आजाद रावण ने ट्वीट किया है। और सोचिए, मिल्खा सिंह को SOCIL MEDIA पर लोग ट्रिब्यूट कर रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं। एक तरफ महान धावक मिल्खा सिंह जी के निधन पर खेल को महान बताया जा रहा है, रेलवे खिलाड़ियों को बधाई दी जा रही है। दूसरी ओर रेल मंत्रालय अपने पंद्रह स्टेडियम को मॉल और दुकान में तब्दील करना चाहता है। मंत्री जी खेल के मैदान को खिलाड़ियों के लिए रखे, दुकानदारों के लिए नहीं। सोचिए, MODI जी आपके रेल का मैदान बेच रहे हैं। ये आदमी क्या मतलब सही कहता है कोई कि अगली बार ले आओ, अपने ही घर में रहने के लिए किराया न देना पड़ा तो नाम बदल देना। और ये देखिए, गाजियाबाद पिटाई में जिन लोगों ने खबर चलाई उस पर केस हो रहा है, जिन्होंने पीटा उसको जमानत मिल रही है। तो ये सारी बड़ी खबरें थी जो मैं आपको लिए लेकर आता हूँ। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि SOCIL MEDIA BAHUJAN MEDIA है, SOCIL MEDIA सच्चा मीडिया, और SOCIL MEDIA पर जो लोग लिख रहे हैं वो मैं चाहता हूँ आपको सुनाऊँ। देश में ब्राह्मणों की आबादी पॉइंट जीरो नाइन है। अगर मुझे गलत साबित करना है तो जाति जनगणना के आंकड़ों को सार्वजनिक कर दिया जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और ये, ये, ये भाइयों बहनों, हम उनके वंशज हैं जिन्होंने तक्षशिला और नालंदा जैसे विश्वविद्यालय तबाह किए थे। हम भी वही कर रहे हैं, कुछ समझे कि नहीं? कोई अन्न उजा अन्न उगाकर देशद्रोही हो जाता है तो कोई चंदा खाकर राष्ट्रभक्त। दिग्विजय सिंह। राम मंदिर की बड़ी धनराशि दो चार लोगों के हवाले कैसे कर दी गई? शंकराचार्य पाँच हजार करोड़। सोचिए पाँच हजार करोड़ में क्या क्या हो जाता। अब तो मोहम्मद गजनबी भी नहीं है, फिर भी मंदिरों में लूट किसने मचा रखी है? बीस लाख लगाइए ढाई करोड़ पाइए, दो करोड़ लगाइए अट्ठारह करोड़ पाइए। छः छः किलोमीटर जमीन खरीदी जा रही है। संजय सिंह ने मोर्चा खोल रखा है। भाजपा नेता रीना दो बेटों समेत गिरफ्तार। क्लेमेंट टाउन में कोविड से मृत दंपत्ति की प्रॉपर्टी कब्जाने का आरोप, भाजपा ने पार्टी से निष्कासित किया। देहरादून। भाई साहब कहाँ लेके जाएंगे ये लोग संपत्ति, मुझे तो भरोसा ही नहीं हो रहा है। क्या करेंगे? भक्तों के लिए महंगाई गुप्त रोग हो गई है। पीड़ा उनको भी है लेकिन खुलकर बोल नहीं सकते। ये इतना गंदा ठीक नहीं है। मध्य प्रदेश में बावन फीसदी ओबीसी का चौदह परसेंट कोटा है। कमलनाथ ने इसे बढ़ाकर सत्ताईस परसेंट कर दिया। बीसियों हजार नौकरियां ओबीसी को मिलने वाली थी। फिर अस, असीता दुबे ने केस कर दिया। जस्टिस झा और जस्टिस द्विवेदी ने सत्ताईस परसेंट आरक्षण पर रोक लगा दी। इसके लिए MODI सरकार संविधान संशोधन नहीं करेगी। संविधान संशोधन सवर्ण आरक्षण के लिए किया गया, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। लेकिन ओबीसी को ये बात समझ नहीं आएगी, वह जोर जोर से घंटा बजाएगा। कास्टिस्ट जुडिशियरी। तो ये SOCIL MEDIA पर जो खबरें हैं मैं बता रहा हूँ किस तरह से लगातार। और एक बड़ी सनसनीखेज खबर बता रहा हूं, मीडिया किस तरह की भूमिका निभाती है। 1933 में जब नाजी पार्टी सत्ता में आई तब पूरे जर्मनी में सैंतालीस सौ स्वतंत्र न्यूज़पेपर थे। कानून बनाकर प्रेस की आज़ादी पर हमला किया गया। संतानवे परसेंट अखबार बंद हो गए, जो बचे नाजी सरपरस्ती कबूल ली। भारत बिना किसी कानून के ब्राह्मण मीडिया सत्ता के साथ उसके पक्ष में खड़ा हो जाता है। सोचिए आप, केरल के मूल पत्रकार सिद्दीकी कप्पन की मां की यूपी मथुरा जेल से रिहाई देखते देखते उनकी निधन हो गया है, लेकिन कोई उनको जमानत नहीं दे रहा है। और क्रांति कुमार ने लिखा है, क्रांति कुमार का ये पोस्ट पढ़िए, बहुत मारक है। वर्तमान समय में अगर प्रधानमंत्री कोई नरेंद्र जाटव होता, रक्षा मंत्री राजनाथ यादव होता, गृह मंत्री अमित पासवान होता, विदेश मंत्री जयशंकर खटीक होता और वित्त मंत्री निर्मला कनौजिया होती, तो ये क्या ब्राह्मण न्यूज चैनल पत्रकार और सेकुलर बुद्धिजीवी गुंडे रहम करते? सब के सब मिलकर टूट पड़ते, देश में ऐसा माहौल बनाते कि देश अयोग्य नेता के हाथों में है। नवासी, छियानवे, संतानवे में ऐसा कर चुके हैं। जब जब ओबीसी, एससी, एसटी वर्ग से कोई सीएम या मंत्री बनता है, इस राज का ब्राह्मण मीडिया और सेकुलर ब्राह्मण बुद्धिजीवी पत्रकार सब मिलकर बदनाम कर देते हैं। जंगल राज है, कानून व्यवस्था खराब है। उम्मीद करता हूं इस अयोग्य ब्राह्मण सरकार पर आप लोग कोई रहम या दया माया नहीं करेंगे। सच कह रहा हूं, वर्तमान सरकार के सभी मंत्री अयोग्य हैं। क्या द्विज जाति से होना योग्यता है? क्रांति कुमार ने यह पोस्ट लिखा है। और पंद्रह लाख साल, पंद्रह लाख अब सात साल बाद डीए के साथ मिल सकता है। आफत तो अंधभक्तों की है, तिवारी के चक्कर में भक्तों को अंसारी का भी समर्थन करना पड़ रहा है। और दुनिया का सबसे बड़ा मजाक, हिंदुओं एक हो जाओ, जब एक ही करना था तो चार वर्णों में बांटा क्यों? और ताबूत खोर थे ही हरामखोर बन गए। सुना है ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियां की भी बारी आ गई, वो भी बेचा जा रहा है। और एक और जो हमारी तारीफ में, हम लोग की तारीफ में एक पोस्ट है, बीजेपी मेन स्ट्रीम मीडिया को छोड़कर केवल SOCIAL MEDIA पर अंकुश क्यों लगाना चाहती है? क्रांति कुमार ने एक पोस्ट लिखा है, लास्ट में पढ़ के सुना दे रहा हूँ, ज़्यादा लंबा नहीं है। उन्नीस सौ तैंतीस में नाजी पार्टी जर्मनी की सत्ता कब्जा पर कब्जा हो गया और सारे अखबारों पर कब्जा जमा लिया। नाजी पार्टी चाहती थी जर्मन नागरिक नाजी विचारधारा में यकीन करे, तानाशाही का समर्थन करे। उसी तरह से उसी तरह से भारत में बीजेपी का ब्राह्मणाइजेशन करने के लिए मीडिया, रेडियो या फिल्म जगत को नियंत्रित करने की कोई नियम कानून बनाने की जरूरत नहीं पड़ी। बीजेपी के सत्ता में आने से पहले ही देश के सवर्ण जाति के पत्रकार हैं, मीडिया है, उन्होंने उनको सरेंडर कर दिया। अखबारों और न्यूज चैनलों में बड़े छोटे पदों पर कार्य करने वाले अधिकतर ब्राह्मण पत्रकार ठाकुर बनिया हैं। अगर किसी तरह ओबीसी, एससी, एसटी के बीच पहुंच गया तो जातीय भेदभाव कर अपमानित कर संस्था छोड़ने के लिए मजबूर कर देते हैं। और ये इसीलिए उन्होंने कहा कि SOCIAL MEDIA पर सरकार लगाम बनाना चाहती है, क्योंकि वहाँ दिलीप मंडल, रतनलाल, SHAMBHU KUMar Singh, मीना कोटवाल, मुक नायक के सुमित चौहान, जी जी न्यूज बी के अशोक दास जी, दलित DASTAK के इन तमाम पत्रकार मौजूद हैं। इसीलिए अब बीजेपी चाहती है कि SOCIAL MEDIA को बंद किया जाए, क्योंकि टीवी उनके कब्जे में है। अब बताइए, तमाम खबरें जो मैं आपके लिए लेकर आया था, इससे आप सहमत हैं, असहमत हैं? क्या आपके लिए ज़रूरी नहीं है? क्योंकि हम दिन भर चुनकर आपके लिए वो खबरें लाते हैं जिससे आपका सरोकार है, जिससे आपका जन सरोकार है। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।